नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं जियो पोच प्लस के एक नए अपडेट के बारे में। दोस्तों, यदि आप एक जियो पोच प्लस के रिटेलर हैं या दोस्तों आप जियो पोच लाइट में अकाउंट बनाकर जियो पोच प्लस में लॉगिन किए हो, तो दोस्तों आज की ये खबर आप सभी के लिए बेहद ज्यादा खास और इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों भारत सरकार के एक नियम के अनुसार यदि कोई भी रिटेलर उन नियमों का उल्लंघन करता है तो उन रिटेलर भाइयों की कम से कम 30 दिनों के लिए एक्टिवेशन सर्विसों को बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में चर्चा करने वाला हूं उन सभी नियमों के ऊपर जिससे कि कोई भी रिटेलर इन नियमों का उल्लंघन ना करे और उनके एक्टिवेशन राइट्स बंद ना हो। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहां पर जियो पोच प्लस के अंदर आप सभी को एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिया जाता है। उस नोटिफिकेशन का सभी रिटेलर भाइयों को यह बेनिफिट है, जब कभी भी जियो कंपनी कुछ भी नया अपडेट लाती है, जियो फोन नेक्स्ट हो या जियो फोन नेक्स्ट का कमीशन हो या कोई भी एक्टिवेशन का कमीशन हो या एमएनपी का कमीशन हो या किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी रिटेलर तक पहुंचाई जाती है, तो वो दोस्तों इस नोटिफिकेशन के जरिए ही सभी रिटेलर भाइयों के पास सूचना दी जाती है। तो दोस्तों यहां पर जब मैं अपने जियो पोस्ट प्लस को लॉगिन करके अपने जियो पोस्ट प्लस के नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर चेक करता हूं, तो दोस्तों यहां पर मुझे एक नोटिफिकेशन दिया जाता है जियो कंपनी द्वारा, जिसमें बाकायदा लिखा गया है कि भारत सरकार के नियम के अनुसार जब कोई भी रिटेलर या रिटेलर के पास जुड़ा हुआ कोई भी एड एजेंट, मान लीजिए यदि आप एक रिटेलर हैं और आपका जो लापू सिम कार्ड है वो आपके किसी अदर फैमिली मेंबर के नाम पर है, या दोस्तों आपने जियो पोच प्लस के अंदर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपने किसी फैमिली मेंबर के नाम पर चला रहे हैं, तो दोस्तों वहां पर वेरिफिकेशन यदि आपने खुद से किया हुआ है या दोस्तों आपका लापू आपके नाम पर है लेकिन आपने जिस बंदे को जियो पोच प्लस के अंदर एड एजेंट बना रखा है और वो जो सिम कार्ड आपने जियो पोच प्लस में उस बंदे का ऐड करा है और दोस्तों वो सिम कार्ड उस बंदे के नाम पर नहीं है, तो दोस्तों भारत सरकार के नियम के अनुसार आपकी जो एक्टिवेशन राइट्स हैं उनको छीन लिया जाएगा। तब तक छीन लिया जाएगा, वो आपको कब तक नहीं मिलेंगे ये भी जान लीजिए, जब तक आप अपने लापू सिम कार्ड को अपने नाम पर नहीं करवा लेते। मान लीजिए दोस्तों यदि आप एक रिटेलर हैं और आपकी उम्र कम है और आपने अपने किसी भी फैमिली मेंबर का registered mobile number Jio POS plus में ऐड करा दिया है और वो सिम कार्ड आपके नाम पर नहीं है और सिम कार्ड लेकिन आप ही चालू करते हो, तो दोस्तों ऐसे में भी आपके जो एक्टिवेशन राइट्स हैं उनको हटा लिया जाएगा। और आप सभी को पता है कि यहाँ पर जियो कंपनी के जो भी डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं या टीएम आरएम होते हैं वो इतनी जल्दी से कार्रवाई नहीं करते हैं, जिससे कि आपको लंबे समय तक एक्टिवेशन राइट्स के जो ऑप्शन है वो नहीं मिल पाएंगे। तो दोस्तों भारत सरकार ने कहा है कि जो भी रिटेलर काम करे, यदि मान लीजिए मेरा जियो पोस्ट प्लस है तो उसमें जो एड लापू जो लापू लगा हुआ है, लापू जियो का नंबर लगा हुआ है, वो मेरे नाम पर होना चाहिए, तभी हम जियो पोस्ट प्लस में एक्टिवेशन कर सकते हैं। दोस्तों ये आपसे पहले भी एक अपडेट आया था इसी को लेकर, जिन रिटेलरों ने सुधार कर लिया उनके लिए अच्छा है, लेकिन जो हाल फिलहाल में रिटेलर बने हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ जाएंगी। यदि आप एक रिटेलर हैं तो सिम कार्ड आपके नाम पर होना चाहिए। यदि आप जिस बंदे को अपने Jio Pos Jio Pos plus के अंदर एड एजेंट बना रहे हैं तो वो सिम कार्ड उस उस बंदे के नाम पर होना चाहिए जो जिसको आप एड एजेंट बना रहे हो। यदि आप इन समस्याओं को दूर कर लेते हो तो दोस्तों आपका जो है जियो जो भी आप एक्टिवेशन राइट है वो आपके नहीं बंद किए जाएंगे। तो दोस्तों इस पर जो है कंपनी जल्दी से जल्द जो है कार्रवाई करेगी। यदि आपकी ये समस्या है तो इसे जल्द से जल्द ठीक करें। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएगा। मैं लेता हूँ इजाजत, मिलेंगे आपसे फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।